Hello and welcome friends, आज की ये विडियो Microsoft Access को ले करते हैं और Access में क्या सिखाने वाला हूँ, आई आपको बताता हूँ, देखिए यहाँ पर ये Access open किया है मैंने, इसमें पहला Table आप देखते हैं, Registration का Table है, जिसमें बहुत सारे Registration Number और Name of Student भी लिखते हैं, ठीक है, अब बात करते हैं ये जो है Registration ID ये प्राइमरी की है, ठीक है, और यहाँ पर इन दोनों के विचमें एक Relationship भी Create कराई गई है, जिसे आप इस तरीके से देख सकते हैं, ये इस तरीके से Relationship Create कराई गई है, इसे मैं फिलहाल क्लोज करता हूँ, और यहाँ पर Subform बना लिया गया है, ठीक है, Subform यहाँ पर जब हम Registration Table को Open करते हैं, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर Registration Table को किस तरीके से दिख रही है, और जैसे ही हम दूसरे Record पर जाना चाहते हैं, तो नीचे यहाँ पर यह इस्तेमाल करना परता है, तब आप दूसरे नहीं करना चाहते हैं, हम जो है, ऐसा चाहते ह हैं, तो यह R006 गोरो का है, जिनका Rule No.6 है, और अब हम चाहते हैं कि हम एक Search Box, Combo Box Create करें, तो Combo Box Create करना बड़ा असान है, कैसे Create करेंगे, आइए दिखाता हूँ, यहाँ पर चलेंगे, Design पर जाएंगे, और यह जो Registration Table लिखा हुगा है, यहाँ पर इसको हटा देंगे, ठी देखें, यह है आपका Combo Box, तो यहाँ Combo Box पर क्लिक करके, यहाँ पर इसे Drag करेंगे, तो Drag करते ही आपके सामने इस तरह की एक Window Open होती है, जिसमें आपको तीसरा वाला Option सेलेक करना होता है, ध्याम जिखार तीसरा ही वाला Option सेलेक करना है, ठीक है, क्लिक करना है, और Registration ID के इसके हमें सर्च करना है, और यहाँ पर जाकरके, नेक्स्ट करके, ठीक है, यहाँ पर ID 1 आ जाता है, तो हमें सिर्फ Registration ID ही रखना है, हम इसी को रखेंगे, ठीक है, और रख करके, इन दोनों को सेलेक करके, थोड़ा सा Color उगरा, चेंज करेंगे, तो बेटर लुक आएग इसका, तो यहाँ पर यह Color करके, इसे बोल्ड कर देंगे, और चाहे तो आप इस पूरे Box का Color बदल सकते है, बैगराउंड के सुथ, ठीक है, तो फिलाल तो यही रखते है, ठीक है, ठीक है, बाकी यहाँ पर इसका Color बदल सकते हैं, हम यहाँ से जाके, ठीक है, यह देखिए यहां से गय और इसका जो भी color आप रखना चाहते हो वो रख सकते हैं यह हो गया बाकि नीचे का भी color यह जो है पूरा हिस्सा आप चेंज कर सकते हैं जो भी color आप देना चाहिए जैसा भी आप देना चाहिए यहां से दे सकते हैं यह नीचे वाला पूरा हिस्सा जो है select हो जा यहां पर आपको दिखाई देगा और जितने भी registration । जैसे आप registration id 6 select करते हैं तो उसका roll number 6 है आपको यह दिखाई देगा जैसे आप इसे 4 कर देते हैं तो फोर वाला roll registration ID जिनका roll number क्या है वो भी आपको दिखाई पड़ता है यहां से अगर आप change से बड़ा असान हो जाता है तो relationship के साथ combo box मैंने create करके आपको दिखाया है यहां पर आपको relationship मैंने दिखाया है कि किस तरीके से relationship built हुआ है और यह one to many relationship है ठीक है और यह दो combo box design कर लेंगे तो काम आपका काफी असान हो जाए ठीक है तो आई हो कि आपको बात समझ में आई होगी कि यह कैसे design करना है ठीक है